नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में जिसमें हम आपको सिखाएंगे कुछ आगे के लेसन्स जो कि आपको हेल्प करेंगे आपकी कंटेंट क्रिएशन जर्नी में 2024 के अंदर। अभी तक हमने बात करी थी कि YouTube का algorithm कैसे काम करता है, आप YouTube के algorithm की छोटी-छोटी बातें कैसे समझकर YouTube को हेल्प कर सकते हो कि वो आपको हेल्प करे, है ना। क्योंकि YouTube का गोल क्या है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसके चैनल, उसके प्लेटफॉर्म पर रुके रहें। उसकी मदद कौन करता है? आप करते हो। तो आपको बेसिकली YouTube की मदद करनी है अपनी मदद करने के लिए। वो कहते हैं ना कि भगवान उनकी मदद करता है जो खुद की मदद करते हैं। YouTube एक तरह से कंटेंट क्रिएशन का भगवान ही मान लो, ठीक है। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि मैं हूं CA Sumit Mehta और ये है Creators' Guide 2024। Three, two, one, yeah! तो दोस्तों आगे से बढ़ने से पहले तो देखिए हमने algorithm की बात करी थी, तो अब हम आगे बढ़ेंगे। आगे कदम बढ़ाने से पहले सबसे पहला स्टेप क्या है? ऑब्वियसली YouTube का चैनल बनाना। YouTube के चैनल बनाने से पहले हमें बनाना होगा एक जीमेल का अकाउंट, जिसे हम बनाने के लिए सबसे पहले जीमेल खोल लेते हैं। उसमें जाएंगे, आपको लिस्ट ऑफ अकाउंट्स दिख जाएंगे। अब देखिए, या तो आपके ऑलरेडी एग्जिस्टिंग अकाउंट्स होंगे या फिर आप एक नया अकाउंट बनाओगे YouTube के लिए। I would suggest कि आप एक नया अकाउंट बनाओ। क्यों? क्योंकि देखिए ये आपका एक स्पेसिफिक डेडिकेटेड आईडी होगा जो कि सिर्फ आपके चैनल के लिए होगा। क्योंकि अभी जो आपका ईमेल आईडी होगा ना, आपने बहुत जगहों पे दे रखा होगा, उस पर बहुत सारे प्रमोशनल ईमेल्स आते होंगे, भरा रहता होगा यार, कल को स्टोरेज भर जाएगा, कोई फायदा नहीं है। इसलिए एक अलग डेडिकेटेड ईमेल आईडी बना ही लो। कैसे बनाते हैं ये देखो, ऐड अनदर अकाउंट पे किया क्लिक, ठीक है, क्रिएट अकाउंट, यहाँ पे आपको बटन दिख रहा होगा क्रिएट अकाउंट का, तो create account for my personal use. इसमें आप बिजनेस के लिए भी यूज़ कर सकते हो, उसके अंदर आप यूजर्स भी ऐड कर सकते हो, ठीक है। मेरा फर्स्ट नेम क्या है? मेरा फर्स्ट नेम है, अ, इसमें मैं नेक्स्ट कर देता हूँ। उसके बाद मुझे अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है, नेक्स्ट। यूज़र नेम डालना है, अपनी आईडी का यूज़र नेम देखिए कुछ भी हो सकता है। Let's say हम यहाँ पे लिख देते हैं, um, finance coaching, coaching finance at the rate Gmail dot com, ये अवेलेबल नहीं है तो इसके आगे हम कुछ लिख देते हैं 101, ये भी अवेलेबल नहीं है, ये भी अवेलेबल नहीं है, ये अवेलेबल है, ठीक है। अ, टू फोर याद रखना, अ, क्या है, अ, Sumit Mehta two four zero nine, अ, नाइन फाइव, ठीक है। पासवर्ड रख लेते हैं, ठीक है। मोबाइल नंबर हमारे एडिटर साहब छुपा देंगे। देखिए रिकवरी ईमेल आईडी मैंने स्किप कर दिया, लेकिन आप इसे रखिएगा। होती क्या है रिकवरी ईमेल आईडी मैं बताता हूँ। अगर इन केस आपका अकाउंट हैक हो जाता है या फिर आप अपना पासवर्ड भूल जाते हो तो रिकवरी ईमेल एक तरीका होता है जिससे गूगल आपके रिकवरी ईमेल पे कुछ लिंक या कोड भेज देता है, जिससे पता लग जाता है कि आप ही ट्राई कर रहे हो अपनी ओरिजिनल आईडी खोलने का, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं कोचिंग फाइनेंस, कोच फाइनेंस, और जो है मेरी आगे की डेट ऑफ बर्थ है।
ठीक है, हम इसमें I agree कर देते हैं टर्म्स एंड कंडीशन में। तो ये बेसिकली हमारा जीमेल अकाउंट बनकर तैयार हो गया है। तो ये तरोताज़ा हमारा coaching finance twenty four zero nine ninety five at the rate Gmail dot com account बनकर तैयार है। अब हमें क्या करना है, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ये सब हम काम क्यों कर रहे हैं, ताकि हम YouTube पर अपना छाप छोड़ सके, <laughs> मतलब YouTube पर कंटेंट बना सके। तो YouTube पर आया, YouTube पर आने के लिए हमें करना पड़ेगा लॉगिन। देखिए यहाँ पे राइट में जाते हो आप, स्विच अकाउंट पे क्लिक करते हो, स्विच अकाउंट में जाके ऐड अकाउंट पे क्लिक करते हो। तो देखिए यहाँ पे दो चीज़ें हैं, समझिए। जब आप YouTube पर अकाउंट बनाते हो, जब सॉरी जीमेल पर जब आप अकाउंट बनाते हो तो वो ऑटोमेटिकली YouTube पर भी बन जाता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे बस लॉगिन करना है, कुछ नहीं करना, क्योंकि Gmail Gmail and YouTube both are product of Google, ठीक है। यहाँ पे हम डाल लेते हैं अपनी ईमेल आईडी जो कि हमने अभी अभी बनाई है, ठीक है। नेक्स्ट किया, नेक्स्ट करने के बाद पासवर्ड डाल देते हैं, ठीक है, एंटर कर दिया। ये हमारा YouTube लॉगिन हो गया है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जीमेल पे जब आप अकाउंट बनाते हो तो YouTube पर बस आपको लॉगिन करना है, कुछ क्रिएट करने की ज़रूरत अलग से नहीं है, क्योंकि YouTube जो है वो गूगल का ही प्रोडक्ट है। जीमेल एक बड़ा अम्ब्रेला है जो कि गूगल के अंदर है, गूगल एक बड़ा अम्ब्रेला है जिसके अंदर YouTube और जीमेल दोनों आते हैं, ठीक है। जीमेल पे आप आईडी बनाते हो, वो सभी जीमेल गूगल के प्रोडक्ट्स पर, जैसे कि गूगल डॉक्स, गूगल ड्राइव, इन सभी प्रोडक्ट्स पर वो जीमेल का आईडी चल जाता है, ठीक है। अब हम आगे आते हैं, हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले तो अपना अकाउंट जो हमने लॉगिन किया है उसको, अभी अभी हमने स्विच किया था तो हमने, हाँ, कोचिंग फाइनेंस सुमित, ठीक है, तो ये हमने अभी लॉगिन कर लिया है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जीमेल का अकाउंट बनाना, YouTube का अकाउंट बनाना एक ही बात है, लेकिन YouTube पर चैनल बनाना एक अलग ही बात है। तो YouTube पर जब आप लॉगिन कर देते हो, इसका मतलब ये नहीं कि आपका चैनल बन के तैयार हो गया। तो आपको चैनल बनाने के लिए क्या करना होगा, ठीक है, यहाँ पे बेसिकली राइट में ऑप्शन जो आता है आप ऊपर देख सकते हो कि वहाँ पे क्रिएट चैनल नाम का ऑप्शन आता है। उसके बाद आपको ये स्क्रीन दिखा दे, दिखाई देती है जिसमें आप अपना नेम और हैंडल नेम डिसाइड करते हो। लेट्स से मैं नेम यहाँ पे लिख देता हूँ Sumit Mehta, ठीक है। तो हैंडल नेम क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ। देखिए जहाँ पे आपका नाम नजर आता है YouTube में, नाम के जस्ट नीचे आपका हैंडल नेम भी नजर आता है। अगर किसी को आपको टैग करना है किसी कमेंट के अंदर, या फिर आप खुद भी जब कमेंट करते हो तो वो हैंडल नाम से, हैंडल के नेम से नजर आता है।
ठीक है, तो यहाँ पे हमने जो है दोनों को सेम रखा है। हैंडल नेम में कोई स्पेस नहीं होता, देखो देख सकते हो आपने, इसने ऑटोमेटिकली क्या किया, जो मैंने नाम डाला उसी को हैंडल नेम लिख लिया। आप इसको अलग से भी रख सकते हो, लेकिन उसकी अवेलेबिलिटी पे डिपेंड करता है कि कोई और, किसी और ने अगर पहले ही वो नाम ले रखा है तो वो आपको नहीं मिलेगा, तो आपको एक यूनिक नाम मिलता है। ठीक है, हम यहाँ पे गेट स्टार्टेड कर देते हैं। यहाँ पे आप पिक्चर भी लगा सकते हो। लोगो पिक्चर आपको पता है YouTube पर आपको लोगो की पिक्चर दिखती है, जो कि आप Canva से आसानी से डिज़ाइन कर सकते हो। यहाँ पर हम लिंक डाल देंगे आई बटन के साथ कैसे आप YouTube का लोगो, बैनर, ये सब चीज़ें डिज़ाइन कर सकते हो, इसके बारे में हम बात करेंगे। खैर, यहाँ पे आपने ऊपर क्लिक किया, उसके बाद व्यू योर चैनल पे गए। व्यू योर चैनल में अभी तक हमने सिर्फ एक ही चीज़ करी है, हमने उसका नाम रखा है और उसके हैंडल का नाम रखा है, हमने इमेज भी नहीं डाली है। इमेज आप देख सकते हो, जैसे मैंने आपको बताया था Sumit Mehta finance C A is the channel name, और उसके नीचे हैंडल का नाम देख सकते हो सुमित मेहता फाइनेंस CA। ठीक है, अब हमें क्या करना है, हमें इसे और कस्टमाइज करना है। देखिए कस्टमाइज करने का मतलब ना, अब नाम रखने से वो कस्टमाइज तो हो गया, लेकिन जितना ज़्यादा आप उसे कस्टमाइज करते रहोगे वो उतना आपसे रिलेटेड होगा। जैसे कि लोगों को इसको इसका चैनल दिखाई देगा ना, उनको आपकी याद आ जाएगी। ठीक है, आपकी बेसिकली कस्टमाइजेशन आपको आप दूसरे कंटेंट क्रिएटर से डिफरेंशिएट करता है। ठीक है, ये आप देख लो, welcome to YouTube studio. YouTube studio क्या है? देखिए हर जगह पे दो चीज़ें होती हैं। अगर आप मिठाई की दुकान पे भी जाते हो ना, तो आपको एक मिठाई का काउंटर दिखाई देता है और पीछे जो दुनिया भर की मेहनत होती है मिठाइयों को बनाने की, छोले भटूरे बनाने की, वो सब पीछे चलती है और आगे बिल्कुल साफ़ सुथरा सब कुछ एकदम दिखता है आपको। पीछे भी साफ़ सुथरा हो सक होगा, मैं ऐसे नहीं कह रहा हर जगह खराबी होता है, लेकिन पीछे एक हबड़ तबड़ होती है, लेकिन सामने आपको सब कुछ, जैसे एक वो सोन का होता है ना कि नीचे बहुत तेज़ पैर चल रहे होते हैं, ऊपर आपको सब शांति दिखती है। तो YouTube का भी वैसा ही है, सारी मेहनत जो है आप YouTube स्टूडियो पे करते हो और दुनिया भर के एनालिसिस जो है आपको यहाँ पे दिखेंगे। आपको आगे सिर्फ दिखता है YouTube चैनल, पीछे YouTube स्टूडियो आपकी मदद करता है कंटेंट अपलोड करने में, कंटेंट सब कुछ कंटेंट से रिलेटेड जो भी बनाने का काम है वो आप YouTube स्टूडियो पे करते हो। तो देखिए सबसे पहले लेआउट है। लेआउट में क्या होता है, ये चैनल ट्रेलर क्या है मैं आपको बता देता हूँ। देखिए जैसे कोई आपके चैनल पर आता है तो उसको ना एक वीडियो दिखाई देती है आपके होम पेज पे। मैं आपको दिखा देता हूँ क्या बात कर रहा हूँ मैं। यहाँ पे हम चलते हैं, ठीक है, यहाँ से लेट्स से हम classplus का ही चैनल खोल लेते हैं। हमने कहीं किसी और का चैनल खोला, ठीक है, हमने खोला, ये हम classplus के चैनल पे गए। देखिए जैसे ही हमने classplus का चैनल खोला उसके बाद आपको क्या दिखा, ठीक है, होम पेज पे आप देख सकते हो कि एक और एक वीडियो अपने आप चलने लग गई। यहाँ पे आप देख सकते हो ये बीच में कुछ आ रहा है, ये लाइव कैप्शन, ठीक है, ये वीडियो अपने आप चलने लग गई। तो ये यही है, जब भी कोई नया सब्सक्राइबर आएगा तो आपको कौन सी वीडियो दिखाई देगी किसी भी उस नए सब्सक्राइबर को, ये आप यहाँ पे डिसाइड कर सकते हो। और किसी रिटर्निंग सब्सक्राइबर को, अगर जैसे जैसे मैंने classplus को ऑलरेडी अगर सब्सक्राइब करा हुआ है तो मैं दोबारा से उनके चैनल पे जाता हूँ, तो आप ये रख सकते हो कि उनको कोई और वीडियो दिखाई दे। इसके अंदर आप चूज़ कर सकते हो।
Let's say कि कोई इंट्रोडक्टरी वीडियो है जिस, जिसको देखकर लोगों को पता लगेगा कि आपका चैनल किस बारे में है, वो वीडियो आप न्यू सब्सक्राइबर्स के लिए रखिए, और कोई अपग्रेडेशन अपडेट आपने डाला है तो वो रिटर्निंग सब्सक्राइबर्स के लिए रखिए। ठीक है, आगे चलते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद ये देखिए recommendation for your viewers. Recommendation for your viewers का भी मतलब यही है कि बेसिकली आपने जो वीडियोस बनाए हैं वो आपके व्यूअर्स को रिकमेंड होगी तब होगी ना जब आप कुछ अपलोड करोगे। अभी तो हमने नया चैनल बनाया। ठीक है, फीचर्ड सेक्शंस में सिमिलर सी बात है, आप अपने चैनल के लेआउट को डिसाइड करते हो। जैसे कि यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। खैर ये अभी आगे की बात है। देखिए हमने ये जब आप चैनल पे जाते तो अलग अलग आपको सेट ऑफ वीडियोस दिख रही है, मनी मंत्रा फॉर एजुकेटर्स, फिर डिजिटल मार्केटिंग की। ये आप अपने चैनल के YouTube स्टूडियो से देख सकते हो, सेट कर सकते हो। ठीक है, हम फिर से चलते हैं वहीं से वापस। ब्रांडिंग, सबसे शुरुआत की जो बात है ना वो ब्रांडिंग की, क्योंकि अभी तो आपने वीडियोस अपलोड करी नहीं है तो आपका लेआउट कैसा होगा वो तो बाद में देखेंगे ना जब अपलोड होंगी वीडियोस। ठीक है, ब्रांडिंग में क्या आ जाता है, सबसे पहले आ जाती है profile picture. Profile picture again मैं आपको classplus के चैनल पर दिखा देता हूँ कि क्या होती है प्रोफाइल पिक्चर। ये इस तरीके से नजर आती है। ठीक है, ये आप YouTube, आप डेस्कटॉप पे खोलोगे, मोबाइल पे खोलोगे, आईपैड पे खोलोगे, टैबलेट पे खोलोगे, सब जगह एक जैसी ही गोल शेप में दिखाई देती है। ठीक है, फिर दूसरी बात, again I am saying again कि इसको डिज़ाइन करने का पूरा प्रोसेस यहाँ पे आई बटन पे क्लिक करके आपको मिल जाएगा। ठीक है, नीचे आते हैं बैनर इमेज। बैनर इमेज आपको ये देखो तीन इमेज दिख रही है यहाँ पे। यहाँ पे आपको बड़ा टीवी दिख रहा है, फिर उसके बाद डेस्कटॉप दिख रहा है, फिर उसके बाद जो है टैबलेट दिख रहा है, मोबाइल शायद कह सकते हो आप उसे। तो बैनर इमेज जो होती है वो आपको सेट एक ही करनी है, लेकिन वो अलग अलग साइज के हिसाब से, अलग अलग डिवाइस के हिसाब से नजर आती है। वो कैसे नजर आती है मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए, classplus में जाते हैं। पहली बात तो इसे बोला जाता है बैनर। ये जो आपके चैनल के ऊपर दिखाई देता है, जो आपके चैनल को बेसिकली डिस्क्राइब करता है कि आपका चैनल किस तरीके से है, क्या क्या वो बातें करता है। तो हमारे यहाँ पे लिखा है 2024 Creators' Guide. ये हमारा नया जो अभी प्रोसेस चल रहा है तो उसके बारे में बात कर रहा है। ठीक है, आई होप कि आप ये सब देख रहे हो क्योंकि आपको ये बहुत हेल्प करेगा 2024 के अंदर। ठीक है, <clears throat> तो ये आपको दिखाई दे रहा है। अब होता क्या है कि आप जब मोबाइल पे देखते हो या फिर आप अपने टैबलेट पे देखते हो तो वो अलग शेप एंड साइज से दिखाई देता है। उसकी कोई बात नहीं है, उसको इसको भी डिजाइन करने का पूरा प्रोसेस आई बटन पे क्लिक करोगे आपको मिल जाएगा। ठीक है, हम आगे बढ़ते हैं वापस से इधर। ये आप अपलोड कर देते हो। वीडियो वाटरमार्क, वीडियो वाटरमार्क क्या होता है ये देखिए, मेरी बात सुनिए। जब भी आप वीडियो चलाते हो तो वीडियो के कोने में बिल्कुल उस तरफ आपको कभी-कभी एक वाटरमार्क दिखेगा कुछ चैनल्स पे। वो क्या हो सकता है, या तो आप अपना लोगो रख सकते हो या फिर आप सब्सक्राइब बटन भी रख सकते हो। सब्सक्राइब बटन रखने से क्या होगा कि लोगों को याद आता रहेगा। अब जैसे होता क्या है कि आपके बोलने से कोई फॉलो नहीं करता, ऐसी बात नहीं है। काफ़ी लोग बोलते हैं कि यार हमारे, हम बोलेंगे तभी कोई फॉलो करेगा, तो बोलने का तो कोई फ़ायदा है नहीं, ऐसा नहीं होता दोस्तों, लोगों को याद नहीं रहता है, ठीक है। आपका वीडियो बहुत अच्छा है, संसार में सबसे अच्छा वीडियो भी अगर आप बनाते हो तो लोगों को नेसेसिटी फील नहीं होती कि वो फॉलो करें आपको। आप उन्हें अगर कह दोगे ना तो उन्हें याद आ जाएगा कि अच्छा मैं इसको फॉलो कर देता हूँ ताकि ये इसको ध्यान आ जाए, इसके काम की चीज़ है, ठीक है। अब हम नीचे चलते हैं। वाटरमार्क में आप, जैसे मैंने आपको बोला कि दो चीज़ें लगा सकते हो। यहाँ पे इमेज का साइज जो भी दे रखा है आपको 150 इंटू 150 पिक्सल, इसी हिसाब से लेना है आपको। अगेन इसको डिज़ाइन करने का तरीका भी हम आपको बता चुके हैं, वाटर यहाँ पे ऊपर वाइट बटन में देख लो, ठीक है। अब बेसिक इन्फो की बात करते हैं तो बेसिक इन्फो में देखो सुमित मेहता फाइनेंस ये यहाँ पे नजर आ रहा है, हैंडल का नाम भी नजर आ रहा है। डिस्क्रिप्शन में आई टीच अबाउट फाइनेंस लिख सकता हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है। फिर उसके बाद चैनल यूआरएल, चैनल यूआरएल अगर आपको किसी के साथ अपना चैनल शेयर करना है तो आपका चैनल यूआरएल काम आता ही है। एड लिंक्स की बात करें, देखिए दोस्तों आप अपने चैनल पर जब किसी को लेकर आते हैं तो हो सकता है वो आपके बारे में और जानना चाहे या फिर आप अपने बारे में और कुछ बताना चाहो, तो यहाँ पर आप अपने सोशल मीडिया जो और भी चैनल्स हैं जैसे लिंक्डइन, Instagram, फेसबुक, उनके एक्सटर्नल लिंक्स यहाँ पर डाल सकते हो। और इतने तक सीमित नहीं है ये, आप अपने कोर्सेज, अगर आप एक टीचर हो और अपने कोर्सेज बेचते हो, अपनी मर्चेंडाइज बेचते हो या फिर अपना कुछ भी आप सेल करते हो, तो उसका लिंक यहाँ पर आप ऐड कर सकते हो ईजिली ऐड लिंक पर क्लिक करके। अब आप सोच रहे हो कि यार इनसे होता क्या है, देखो होता ये है कि जब भी कोई आपके चैनल पर आएगा और अगर आप उसको अपने कोर्सेज के बारे में बता रहे हो तो ऑब्वियसली उसको पता होना चाहिए कि वो उसके लिए, उसके लिए हमें काम आसान बनाना है, ठीक है। हमें उसके लिए काम आसान बनाना है कि अगर वो कोर्स खरीदना चाहता है तो वो फटाक से इधर उधर माउस घुमाए और उसको लिंक मिल जाए, ठीक है। हम नहीं चाहते कि वो दुनिया भर की मेहनत करे, क्योंकि आप नहीं जानते कि वो कितनी डेडिकेशन से ढूंढ रहा है। हो सकता है वो बहुत ही कन्वीनियंटली चाह, हर कोई कन्वीनियंस तो चाहता ही है, बट आप उनको क्यों परेशान करना चाहते हो कि यार वो बहुत जगह जाके ढूंढे। तो इसलिए जहां पे भी आपको लिंक मिले, डालने के लिए ऑप्शन मिले, तो आप लिंक डाल दो अपने कोर्सेज का, अपनी आईडीज़ का, ठीक है। अब कॉन्टैक्ट इन्फो, ईमेल आईडी, देखिए यहाँ पे एक बहुत अच्छी बात है YouTube की कि जो भी आपने, जब भी हमने ईमेल आईडी बनाई है ना, वो लोगों को दिखाई नहीं देती, ठीक है। तो लोगों को अगर आप चाहते हो कि आपको कनेक्ट करें, आपको कम्युनिकेट करें, तो यहाँ पे आप अपनी ईमेल आईडी भी डाल सकते हो, ठीक है। मैं यही वाली आईडी डाल देता हूँ, ठीक है, at the rate Gmail dot com, ठीक है। ये आपकी बेसिक इन्फो आपने यहाँ पे डाल दी है। अब इसको आपको बेसिकली सिर्फ और सिर्फ पब्लिश करना है और ये सारी चेंजेस जो अभी हमने करे हैं वो सारे अपडेट हो जाएंगे।
ठीक है, अब आप यहाँ पे के व्यू चैनल पे क्लिक करते हो और आपको ये सब दिखाई देगा मोर अबाउट दिस चैनल के अंदर। ठीक है, यहाँ पे आप अपना ईमेल आईडी देख सकते हो, अपना जो आपका चैनल का लिंक है वो यहाँ पे आपको नज़र आ जाता है, जो आप किसी के साथ भी शेयर कर सकते हो अगर आपको किसी को अपने चैनल पर लेकर आना है तो। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने बनाना सीखा चैनल, और चैनल के साथ साथ उसे कस्टमाइज़ कैसे करना है, उसमें अपनी इमेज कैसे लगानी है, ये सब बातें भी हमने करी। डिस्क्रिप्शन का क्या रेलेवेंस है, एक्सटर्नल लिंक्स का क्या रेलेवेंस है, ये भी मैंने आपको बताया। तो अगर आपको और कुछ भी जानना हो तो प्लीज़ कमेंट्स में क्वेश्चन ज़रूर लिखें, क्योंकि हम आपके लिए ही आते हैं। हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि आगे Creators' Guide 2024 के और भी एपिसोड आने वाले हैं जो कि बहुत ज़्यादा काम के होंगे। मैं आपसे मैं आपसे विदा लेता हूँ। सब कुछ फर्स्ट क्लास है।